इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है।
इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। कौन में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता बृज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता बृजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच-बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है।
पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल रिव्यू। पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है।
और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच-बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं।
इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच-बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल रिव्यू। पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता बृज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता बृजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है।
और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच-बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है।
Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फ़िल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज़ है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज़ देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज़ को मज़बूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएँगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमज़ोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ़्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हँसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज़ होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज़ आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फ़िल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज़ है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है।
इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल रिव्यू। पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं।
इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है।
इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच-बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है।
और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं।
इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच-बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है।
इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल रिव्यू। पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता बृज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता बृजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है।
यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमज़ोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमज़ोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। कौन में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं।
इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता बृज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता बृजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं।
इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल रिव्यू। पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता बृज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता बृजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच-बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं।
इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल रिव्यू। पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल रिव्यू। पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है।
और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच-बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं।
इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल रिव्यू। पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता बृज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता बृजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है।
और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच-बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं।
इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता बृज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता बृजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है।
और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं।
इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच-बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है।
इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल रिव्यू। पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता बृज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता बृजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे।
मगर इसका डायरेक्शन कमज़ोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है।
इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। कौन में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच-बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं।
इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल रिव्यू। पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूं तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो ओटीटी पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है।
और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है। Saurabh Shukla, सतीश कौशिक, राजपाल यादव, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फिल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, चंकी पांडे, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज को मजबूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएंगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमजोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं। इस हफ्ते अगर कुछ हल्का फुल्का देखने का मन है तो OTT पर पॉपकॉर्न देख डालिए। शुरुआती एक एपिसोड काफ़ी मामूली कहानी समझने में बीत जाएगा, लेकिन शुरुआती ठीक ठाक पंच और हंसी ठिठोली से होती है। और हो भी क्यों ना, एक से बढ़कर एक कॉमेडी किंग इस शो में शामिल जो हैं। पॉपकॉर्न सतीश कौशिक का भी आखिरी शो है, जो कि डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर 17 मार्च 2023 को रिलीज होगा। तो चलिए आपको बताते हैं पॉपकॉर्न का फुल review. पॉपकॉर्न नाम और पोस्टर से ऐसा लगता है कि पॉपकॉर्न से जुड़ा होगा, लेकिन यहाँ पॉप का मतलब पापा से है। इसी टाइटल पर पूरी सीरीज आधारित है। पॉपकॉर्न में यूँ तो कई स्टार्स हैं जिनका बराबर रोल है, मगर Kunal Khemu और कृति सेनन की बहन नुपुर सेनन लीड कास्ट में शामिल हैं। पॉपकॉर्न की खास बात यह है कि मेकर्स ने इंडस्ट्री के तमाम बड़े कॉमेडी स्टार्स को इसमें शामिल किया है।
Saurabh Shukla, Satish Kaushik, Rajpal Yadav, Johny Lever से लेकर चंकी पांडे जैसे स्टार्स इसमें शामिल हैं। इसका निर्देशन किसी का भाई किसी की जान, हाउसफुल थ्री जैसी फ़िल्मों के निर्देशक फरहाद सामजी ने किया है। पॉपकॉर्न एक कॉमेडी सीरीज़ है और इसकी कहानी की शुरुआत होती है साहिल यानी कि Kunal Khemu के साथ, जिसे पुलिस ने पकड़ा है और वो फुल कॉन्फिडेंस के साथ पुलिस को कहता है कि जानते हो कि मेरा पॉपकॉर्न है। तमाम पंच के साथ कहानी आगे बढ़ती है। दर्शक देखेंगे कि साहिल के पिता जाने माने नेता ब्रज किशोर यानी कि जॉनी लीवर हैं। साहिल को पीहू यानी कि नुपुर सेनन से प्यार हो जाता है और उसके पिता के रोल में Saurabh Shukla हैं। अब दोनों की शादी में ब्रेक तब आता है जब पता चलता है कि साहिल का असली पिता ब्रजकिशोर नहीं बल्कि कोई और है। इस बीच साहिल और पीहू की शादी में तमाम रुकावटें आती हैं। अब कैसे दोनों की शादी होगी और कौन है साहिल का असली पिता, ये जानने के लिए आपको छह एपिसोडों से सजी पूरी सीरीज़ देखनी होगी। अब बात करते हैं पॉपकॉर्न के रिव्यू की। Kunal Khemu, Johny Lever, Chunky Pandey, Saurabh Shukla और स्वर्गीय सतीश कौशिक जैसे कॉमेडी लेजेंड ने इस सीरीज़ को मज़बूत बनाने में तमाम कोशिश की है। यकीनन आप ठहाके तो लगाएँगे ही, साथ ही इसे भरपूर एंजॉय भी करेंगे। मगर इसका डायरेक्शन कमज़ोर लगता है, मगर कहानी को गढ़ने में मेहनत कम लगती है। शो में बीच बीच में गाना बजाना भी है। इस वीकेंड अगर हल्का फुल्का देखने का मन है तो आप इसे देख सकते हैं।